आज मैं कच्चे आम की शर्बत की रेसिपिट शेयर करने वाली हूँ मैंने दो पिस कच्चा आम ले लिया है मौथी जट पट बन जाने वाली है और गर्मियों की सिसन के लिए तो बहुत ही अच्छा है पहले इसका शिलका निकाल लेंगे हम आम को छिल लिया है मैंने कि बारिक पर एक टुक्रा करना है इस तरह से पहले पिसस निकालने हैं साइड साइड से बहुत ही से काटे शोटे शोटे पिसस में कट कर लेंगे मैंने 8-10 पुदीने के पत्ते लिए हैं वो डाल देएं एक हरी मिर्ची मैंने छोटे साइस का यह तीखा हरी मिर्ची है अगर आपका मिर्ची तीखा नहीं है तो एक पुरा एक हरी मिर्ची डाल सकते हैं मैंने आधा डाला है कट करके एक मिक्सिक अजाग ले लेंगे आम को मैंने कट करने से पहले धो लिया था एक कब सक्कर के लिया है मैंने वह भी इसमें डाल देंगे आधा टीस्पून नमक आधा टीस्पून काली मिच और जीरा का पॉटर डाल दिया है मैंने चलिया यह इसी मिक्सर में पीस लेते हैं शर्वत बनके तयार हो चुकी है चलिया यह सर्फ करते हैं है मैं रहे हैं तोड़े से आइस क्यूब डाल देंगे तोड़े से पुद्धिने के पत्ते तोड़कर डाल देंगे हम मैंने आम के छुटे से टुकरे रखे थे वो भी लगा देंगे ग्लास में कच्चे आम का शर्वत बनके तयार हो चुका है बहुत ही टेस्टी बना है समर के लिए तो बहुत ही अच्छा है इस गर्मियों के सीजन में आप अपनी वच्चे को बना कर दे सकते हैं अगर आप सबको मेरे वीडियो पसंद आती हो तो मुझे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें इसी तरह से एक अच्छी रेसिपे के साथ नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे अल्ला हाफीज झाता है